Hi friends, good morning. आज का दिन है दस मई, टेंथ मई। अब टेंथ में जो एक बहुत ही सिग्निफिकेंट ऐतिहासिक दिन है हम लोगों के लिए, क्योंकि दस मई अट्ठारह सौ सत्तावन को भारत की जो क्रांति हुई थी, स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, उसकी शुरुआत आज ही के दिन मेरठ से हुई थी। तो हम अपने आज के टॉपिक की शुरुआत करना चाहेंगे। उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। चलिए आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको ये दो फिगर दिखाना चाहूँगा। एक तो ये है, इसे देखिए कि आज हमारे टॉपिक का जो विश्लेषण होगा वो एक इसका बहुत बड़ा रोल है जो ये फिगर दिखाई दे रही है, और एक ये, ये silk है, नेचुरल silk है, इसमें कोई कलर एडिंग नहीं है, ये muga silk है जो आसाम का है और ये इंडिया में एकमात्र आसाम में ही पाया जाता है। चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा E V S class seven chapter three. तो chapter 3 जो है वो है फाइबर टू फैब्रिक्स, यानी कपड़ा, ऊन, जूट, silk, ये सब जो हमारा बनते हैं तो आखिर कैसे बनते हैं, किस चीज़ से बनते हैं, उनके बारे में आज हम थोड़ा जानेंगे। तो देखिए ये कह रहा wool comes from sheep goat. अब ऊन कहाँ से आती है, पहला टॉपिक हमारा है, इसमें पहला पॉइंट है हमारा ऊन। अब मेन पॉइंट ये है कि ऊन आखिर आती कहाँ से है। तो ये जो ऊन है ये कम कहाँ से आती है, शीप, गोट, याक और कुछ रैबिट होते हैं और भी कुछ एक दो एक्स्ट्रा एनिमल्स होते हैं जिनके बालों से क्या होता है हमारे पास wool, ऊन आती है। अभी जो wool यील्डिंग एनिमल्स हैं, यानी जिनके पास ऊन होती है, जो ऊन रखते हैं, bear hair on their body, अपनी बॉडी पे बहुत सारे बाल उनके रखते हैं। अब सोचो आखिर ये इतने बालों का यूज़ क्या है इनको, आखिर इतने बड़े बड़े बाल इनके क्यों होते हैं। तो सोचने की बात है कि क्या इनको क्या सर्दी ज़्यादा लगती है, जो इनको बॉडी है उनको थोड़ी सी सर्दी में भी ये बीमार हो जाते हैं और मर जाते हैं। तो उससे बचने के लिए इनको ये सब चीज़ें दी गई हैं। और हमें पता है जो हमारे हेयर्स होते हैं तो वो क्या पुअर कंडक्टर होते हैं हीट के। जैसे हमने अपने सर पर देखा होगा जब सर्दी आती है तो बाल हमें बचाते हैं ना सर्दी से, तो उसी टाइप से सेम चीज़ है। तो हेयर ट्रे पे लॉट ऑफ एयर, वो जो हवा आती है उसको अपने में ही रोक लेते हैं। Air is poor conductor of heat as as you would learn in chapter 4। तो वो छोड़ दीजिए फिलहाल, हीट के बारे में नेक्स्ट चैप्टर आएगा उसके बारे में बात की जाएगी। तो hair keeps these animal warm, तो हेयर क्या करते हैं उनको गर्म रखते हैं। तो अब ये ऊन कहाँ से प्राप्त होती है, ये सब इन एनिमल से प्राप्त होती है। देखिए तो <laughs> ये यहाँ पे एक शीप का फोटो दिखाया गया है, तो कैसे कैसे होती है। तो let us Like us the hairy skin of the sheep has two type of fibres. अब इनके पास दो तरह की ऊन होती है, जो बॉडी से खाल से चिपकी होती है वो बहुत सॉफ्ट और मुलायम होती है, और दूसरी उसके ऊपर एक हार्ड, थोड़ी हार्ड, थोड़े बड़े बाल होते हैं, यानी दो टाइप के होते हैं। तो coarse beard hair and the fine soft under hair close to the skin. तो जो अंदर होते हैं वो फाइन होते हैं और बाहर जो होते हैं कोर्स, बड़े और थोड़े भारी मजबूत होते हैं। तो the fine hair provide the fibres for making wool. तो जो अंदर वाली जो ऊन है, जो हमारी स्क्रीन से लगी, स्किन से लगी हुई है, उससे क्या बनती है, हमारी ऊन बनती है। Some breeds of sheep possess only fine under hair. कुछ सीप तो ऐसी ही होती है, इनके ऊपर वाले बड़े वाले बाल नहीं होते हैं, ओनली छोटे बाल होते हैं। Their parents are specially chosen to give birth. उनके माँ बाप को स्पेशल तैयार किया जाता है, किस प्रजाति से लेना है, किस ब्रीड से लेना है, जो उन हमें ऐसी भेड़ें प्राप्त हों। This process of selecting parents, अभी जो प्रोसेस है पेरेंट्स सेलेक्टिंग की, कि कौन से इसके मम्मी कौन हो, पापा कौन हो, यानी उसके पेरेंट्स कौन हो, इसको जो सेलेक्ट करने के लिए बोलते हैं, उसके लिए टर्म है सेलेक्टिव ब्रीडिंग, यानी उनकी प्रजातियों को सेलेक्ट करना है हमें। तो ये टर्म याद रखना, selecting, selective breeding. This process of selecting parents for obtaining special character in this offspring such a soft under hair in sheep, यानी शीप में ऐसी ऐसी प्रजाति पैदा करवाना जिसके केवल छोटे बालों, बड़े बाल ना हो, उसको सेलेक्टिव ब्रीडिंग कहते हैं। अब जो एक्टिविटी में दिखाया गया है वही सब चीज़ है। अब देखिए एनिमल्स दैट यील्ड वूल, अब उन एनिमल्स के बारे में बात करेंगे जिनके ऊन होती है। तो several breeds of sheep are found in different part of country. अब हमारे पूरे देश में बहुत सारी ऐसी क्या कहते हैं उनको, शीप्स हैं, प्रजाति हैं शीप्स की जो हमें ऊन देती हैं। However the fleece of sheep, fleece, fleece माने क्या होता है, एक तरह से बाल बोलते हैं उनको, बाल ही होते हैं। Fleece of sheep is not the only source of wool. ऐसा नहीं है कि भेड़ से ही केवल ऊन प्राप्त होती है। तो वो हालांकि though wool commonly available in the market is sheep wool. तो मार्केट में जितनी भी शीप अवेलेबल है मोस्टली जो है उसमें से हालांकि शीप से ही प्राप्त होती है, बट कुछ ऐसी ऊन भी हैं जो अन्य जानवरों से प्राप्त होती हैं। जैसे हम यहाँ पे बात करेंगे याक, यहाँ पे जो इसने बात की है ये की है याक, याक वूल। याक <coughs> एक जो एनिमल है ये है याक। ये कहाँ पाया जाता है? लेह लद्दाख, तिब्बत, जो हिली एरियाज हैं पूरे उस टाइप से वहाँ पे पाया जाता है याक। और एक मेन चीज़ है याद रखना, ये M O H A I R, M O H A R, Mohair is obtained from angora goats. ये वर्ड स्पेशली याद रखना, angora goat, अंगोरा, इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो angora goat है, अब इसका रोल देखिए, angora goat पाई कहाँ जाती है? ये हिली एरियाज में, स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर में पाई जाती है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, वेयर angora goats found. तो angora goat जो है जम्मू एंड कश्मीर में पाई जाती है। उससे जो ऊन प्राप्त होती है उसको क्या बोलते हैं? महेर, उसको महेर बोलते हैं। तो wool is also obtained from goat hair, बकरी के बालों से भी ऊन बनती है। The under fur of Kashmiri goat is soft, जो सॉफ्ट के जो अंडर फर होते हैं, नीचे के जो बाल होते हैं, बहुत सॉफ्ट होते हैं। It is woven into the shawls called pashmina shawls. अब हमने घर में सुना होगा कि भाई मेरे pashmina shawl है, शॉल जो चादर टाइप जो हम ओढ़ते हैं उसको शॉल बोलते हैं। तो पश्मीना जो शॉल होती है वो किससे बनती है? वो इन गोट से बनती है, कश्मीरी गोट। तो the fur, फर एक तरह से hair on the body of camels is also used as a wool. Camel से भी क्या बनते हैं? ऊन बनती है। तो देखो कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हुई जिनसे ऊन बनती है? कैमल, गोट, याक, शीप, उसके बाद में जो हमने बताया था अभी एक रैबिट भी होता है, अभी तो बाद में आएंगे उसके बारे में, एक रैबिट भी होता है, उसके बाल भी काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। और इसमें दो चीज़ें और नई दिखाई गई हैं, लियामा एंड अल्पाका, ये यहाँ नहीं अमेरिका में पाई जाती है। तो llama and alpaca found in South America also yield wool, वो भी क्या देते हैं? ऊन देते हैं। तो ये सब पिक्चर्स उनके बारे, जानवर के बारे में है जिनसे ऊन प्राप्त होती है। अब चलिए नेक्स्ट, तो फ्रॉम fibres to wool. अभी मेन चीज़ ये है कि फाइबर से आखिर हमें ऊन प्राप्त होती कैसे है। अब देखिए इसमें, ये देखिए इस पिक्चर से आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। देखिए ये यहाँ पे जो शीप है उसके बाल निकाले जा रहे हैं, जैसे हमारे बाल सेव करते हैं ना उस टाइप से बाल उतारे जा रहे हैं, उसके मशीन होती है इसके। तो जो शीप के बाल उतारते हैं उसको क्या बोलते हैं? Shearing, S H E A R I N G, shearing मतलब बाल उतारना, उनके शेविंग की जा रही है एक तरह से, ये मांगे चलिए आप उनका। शेयरिंग के बाद में जो हम बात करेंगे वो करेंगे scouring. अब जब हमने बाल उतार लिए, अब उसके बालों में कितनी गंदगी लगी होती है, ग्रीस लगा होता है, डस्ट डर्ट होती है, उन सबको पानी में वो काफ़ी देर तक साफ़ किया जाता है। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Scouring बोलते हैं। Scouring के बाद जो होता है इसको बोलते हैं स्टेंटिंग। अब इसका मतलब क्या है, यानी ये जो बाल निकले अब इनको सेपरेट किया जाएगा मशीन के द्वारा। हर बाल अलग टाइप का होता है एज पर क्वालिटी वाइज, उनको सेपरेट करते हैं और फिर बाद में उनको स्पिन करते हैं, रोलिंग करते हैं और धागा बनाते हैं। अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं हम।
तो rearing and breeding of sheep. If you travel to hills in Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttaranchal, Arunachal and Sikkim, मतलब वो एरिया जो हिली एरिया है जहाँ थोड़ा सर्दी ज़्यादा होती है, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान के कुछ area, you can see shepherds. Shepherds means क्या होता है, जो भेड़ बकरी जो ये सब चरा चराते हैं, इनको खाना वाना घुमाने के लिए जाते हैं जंगल में। शेफर्ड लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं तो गडियारा। These taking their herds, herds माने क्या होता है, झुंड, H E R D S, herds माने झुंड, यानी शीप्स का जो, गोट्स का जो, एनिमल्स का झुंड जो होता है, बहुत सारे ग्रुप में होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, हर्ड्स बोलते हैं। ऑफ शीप फॉर ग्रेजिंग, चराने के लिए। शीप आर हर्बीवोरस, हमें पता है कि शीप क्या है, हर्बीवोरस। हर्बीवोरस क्या होता है, जो animals only grass and veg item खाते हैं उनको हर्बीवोरस बोलते हैं। They prefers in eating grass and leaves. Apart from grazing sheep, rearers also feed them on a mixture. Rearers क्या होते हैं, रियर्स वो होते हैं जो उनको पालते हैं, जो उनको खिलाते हैं। तो वो क्या करते हैं, हमारी लोकल लैंग्वेज में क्या करते हैं, हम गाय भैंस पालते हैं तो वो क्या करते हैं, चारे के साथ कभी खल, कभी चूरी, इस टाइप की चीज़ें होती हैं, तो वो सब चीज़ें वो भी खिलाते हैं। ज्वार, दाल, तेल की बनी हुई कुछ चीज़ें, इस टाइप की चीज़ें। In winter sheeps are kept indoor. Important points, winter में क्या सीप्स को बाहर चराने नहीं ले जाते हैं, क्योंकि मैंने बताया जैसे वो बहुत ज़्यादा सर्दी में बीमार हो जाती हैं और मर भी जाती हैं, तो उससे बचाने के लिए क्या करते हैं, उनको सर्दी में घर में ही रखा जाता है, घर में ही चारा ला के खिलाया जाता है। Sheeps are reared in many parts of country. अब नीचे एक लिस्ट दी गई है कि कौन सी सीप कहाँ होती है, वो एक सिंपल टॉपिक है, जस्ट देख लेना उसको, ऐसा कोई चीज़ नहीं है उसमें ऐसी। अब मेन चीज़ क्या है इसमें, कंट्री के बहुत पार्ट में सीप पालते हैं, तो कह रहा है some breeds of sheep reared in the country for producing wool, the quality and texture of the fibres obtained from them is also indicate the table. कौन से किस टाइप की गुड क्वालिटी की ऊन प्राप्त होती है, जैसे लोही दिखाया हुआ है इसमें, लोही, लोही क्या है, गुड क्वालिटी ऊन प्राप्त होती है, राजस्थान और पंजाब से प्राप्त होती है। रामपुर बशेर ब्राउन फ्लीस होती है, ब्राउन कलर की ऊन प्राप्त होती है। तो ऐसी जहाँ जहाँ से जो ऊन प्राप्त होती है उसके बारे में लिखा गया है यहाँ पर। तो certain breeds of sheep have thick coat of hair on their body, बहुत मोटी परत होती है बालों की। Yields good quality of wool, ज़्यादा क्वालिटी की ऊन भी होती है और अच्छी भी होती है, क्वालिटी भी अच्छी होती है, क्वांटिटी भी ज़्यादा देती है। तो these sheeps are selectively breed, उनकी क्या स्पेशल सेलेक्टिव ब्रीड करके बनाया गया है, जैसे हमने टर्म पढ़ी थी, उनके माँ बाप को चूज़ किया जाता है जिससे ऐसी ब्रीड पैदा हो। प्रोसेसिंग fibres इनटू wool. अब देखो स्टेप वन में हम क्या करते हैं, the fleece of sheep along with a thin layer of skin is remove from body. उसको क्या बोलेंगे, शियरिंग, यानी उसकी जो बॉडी खाल से है उन बालों को सेव किया जाता है। अभी मशीन्स आती हैं, Hairs are removed during the hot weather. तो ये क्वेश्चन आपको आ सकता है। तो जो सीप्स के हेयर्स हैं या सियरिंग जो है वो कब की जाती है? तो मोस्टली हॉट वेदर में, यानी गर्मियों के दिनों में की जाती है, क्योंकि गर्मियों में उनको सर्दी से डरने की ज़रूरत नहीं आती और गर्मियों में उनको ऑलरेडी उनसे काफ़ी गर्मी लगेगी तो वो भी अच्छा महसूस करते हैं। तो the hair provide woollen fibres, उनके वूलन के जो हैं फाइबर्स प्राप्त होते हैं। तो woollen fibres are then processed to obtain woollen yarn. Yarn माने होता है धागा। तो अब उस फाइबर से धागा बनाना है। तो shearing does not hurt the sheep, जैसे हम बाल उतारते हैं अपने सर के तो हमें इतना दर्द नहीं होता, ऐसे ही भेड़ को भी नहीं होता है। Because upper most layer of the skin is dead, क्योंकि हमारे जहाँ पे बाल होते हैं इसकी अपर मोस्ट लेयर जो होती है डेड होती है। The hair of sheep grown again just as your hair does, जैसे हमारे बाल उतरते हैं ऐसे ही उनके साथ होता है। अब देखिए स्टेप टू में क्या करते हैं, जैसे मैंने बताया कि ये बाल जो हैं अब गंदे हैं, इसमें गंदगी लगी, उनको निकालना है, उसको क्या बोले, स्कोरिंग। वही सब चीज़ है, ग्रीस डस्ट डट के लिए क्या करते हैं, the sheared skin with hair is thoroughly washed in tanks, tanks में अच्छे तरह से धोई जाती है। अभी आजकल ये मशीन से करने लगे हैं प्रोसेस जो है। स्टेप थ्री sorting, यानी जो ये वर्ड जो बोला था मैंने sorting, sorting मतलब उनको सेपरेट करना है। अभी हम अपने मोबाइल में भी देखते हैं, लैपटॉप में भी देखते हैं कभी-कभी कि sort by name, sort by number, किस टाइप से हमें सेलेक्ट करना है उसको। तो after scouring sorting is done, the hairy skin is sent to the factory where hair of different textures are separated. अलग अलग टाइप के बाल अलग अलग किए जाते हैं, इसको क्या करते हैं सेपरेट, यानी चुना जाता है कि भाई तुम इस तरफ रहो, तुम इस तरफ रहो, उन सबको अलग अलग से कर सेपरेट कर देते हैं। अब step four, the small fluffy fibre, fluffy मतलब सॉफ्ट मुलायम, called burrs are picked out from the hair, बालों से निकाले जाते हैं। There are same burrs which sometimes appear on your sweaters. हमने देखा होगा स्वेटर जर्सी जो हम पहनते हैं सर्दी के दिनों में, उस पर क्या हम बोलते हैं रुआ आ गया, तो उस टाइप के फर्श इकट्ठे किए जाते हैं। The fibres are scoured again and dried, उन सबको निकाला जाता है, वापस उनको ड्राई करके स्कोर किया जाता है, यानी पानी में करके फिर साफ करके फिर वही प्रोसेस की जाती है। अब क्या करते हैं, अब जो ये हमारे पास निकल के आया आफ्टर sorting के बाद, उसमें क्या करेंगे हम, कलर करते हैं जिस आपका चाहिए, डाइंग, डाइंग करना बोलते हैं। तो the fibres can be dyed in various colours as the natural fleece of sheep and goat is black, brown और वाइट। तो नॉर्मली इनके किस टाइप के बाल होते हैं, ब्लैक होंगे, ब्राउन होंगे या वाइट होंगे। अब उसमें क्या कलर करना है वो हम यहाँ पे करेंगे डाइंग में। तो the fibres are straightened, यानी उन बालों को अब जो फाइबर हो गए हैं उनको सीधा किया जाता है। जैसे आपने देखा होगा घर में ना हम रस्सी बनाते हैं जूट की सन से, तो उन सेम वही प्रोसेस होता है। तो the longer fibres are made into wool for sweaters and the shorter fibre are spun and woven into. तो जो लॉन्ग फाइबर होते हैं उनका क्या बनाते हैं, स्वेटर्स वगैरह बनाने के लिए ऊन बनाई जाती है और छोटे फाइबर को घुमा के उनके वूलन क्लोथ बनाए जाते हैं।
अब देखिए इसके बारे में आते हैं थोड़ा सा ऑक्यूपेशनल हजार्ड। तो जैसे हमें यहाँ पता चल गया कि ऊन कैसे बनाई जाती है, सेम चीज़ बाल उतारे शेयरिंग बोला, उनको पानी में धो के साफ़ किया scouring बोला, sorting उनमें अब चूज़ किया कि कौन कौन सी टाइप की ऊन हमें प्राप्त कर, कौन कौन से टाइप की हमें ऊन बनानी है, तो उन सबको सेपरेट किया। और लास्ट में जो मेन टर्म था हमारा वो था रोलिंग इनटू यार्न, धागे में घुमा के। आपने कभी कभी अगर देखा हो तो किसी किसी फिल्म में दिखाया जाता है धागा वगैरह कैसे बनाया जाता है। अगर कहीं फिल्म, किसी फिल्म में ना जुलाहे वगैरह इस टाइप की कोई मूवी हो तो वो देखना, उसमें पता चल जाएगा। ऑक्यूपेशनल हैजार्ड। अब देखो जहाँ एनिमल्स होते हैं वहाँ उनकी बीमारियाँ भी हो सकती हैं, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बाल उतारते हैं उनके, जो उनको पालते हैं, उनमें क्या बीमारी हो जाती है उसको बोलते हैं सोर्टर्स डिसीज़। क्योंकि क्या करते हैं वो सोर्ट करते हैं, उन सब बालों को चुनते हैं, अलग करते हैं, तो उन बारे में कुछ बैक्टीरियाज हो सकते हैं। उस बैक्टीरिया क्या बोलते हैं, एंथ्रेक्स बोलते हैं, जिससे काफ़ी ज़्यादा बीमारियाँ से लोगों की डेथ भी हो सकती है। इसको क्या बोलते हैं, ऑक्यूपेशनल हैजार्ड, यानी ऐसा नुकसान जो धंधे में हो, व्यापार में हो। अब हमने wool के बारे में पढ़ लिया, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है silk. अभी जो हमने स्टार्टिंग में दिखाया था आपको दो फिगर्स, वो फिगर्स इसी से जुड़ी हुई हैं। देखिए ये जो है यही है हमारा मेन, इसी से silk प्राप्त होता है। ये है मलबरी caterpillar. अब देखते हैं इसके बारे में। तो silk fibres also animal fibres, silk जो प्राप्त होते हैं वो भी एनिमल्स से प्राप्त होते हैं। Silk worms spin the silk fibres and rearing of silk worms for obtaining silk. अब देखो जो रेशम का पालन करते हैं, क्या करते हैं वो मलबरी के पत्तों पे, सहतूत के पत्तों पे छोटा-छोटा कैटापिलर्स को छोड़ते हैं उनको। उससे क्या होता है, उससे उस कल्चर को क्या बोलते हैं, sericulture, यानी रेशम पालन। तो ये क्या बोल रहा है, द रियरिंग ऑफ, रियरिंग मतलब पालना, silk worms for obtaining silk, silk प्राप्त करने के लिए रेशम के कीड़ों को पालना रेशम पालन कहलाता है सिंपल लैंग्वेज में। तो before we discuss process of obtaining silk, it is necessary to know the interesting life history of the silk moth. अब ये जो है इसको silk moth बोलते हैं। ये देखिए फिगर, ये फिगर से ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। ये silk moth है जिसका फिगर हमने स्टार्टिंग में दिखाया था। ये है silk moth, यानी मतलब क्या बोल सकते हैं, silk देने वाला कीड़ा, रेशम कीट बोल सकते हैं उसको। अब ये ऐसे ऐसे अंडे देता है, हंड्रेड की क्वांटिटी में ये अंडे देता है। जैसे ये अंडे बड़े होते हैं, हैच होते हैं, फूटते हैं, उनसे silk वोम निकलता है, लार्वा निकलता है। ये आपने देखा होगा लार्वा, ये ऐसे धीरे धीरे आगे बढ़ बढ़ता है, ऊपर एटी एट के आकार की आकृति बन जाती है। अब जैसे ये आप, आपने देखा होगा चलता है तो इसके पीछे ना वाइट वाइट लाइन बनती है, बहुत चमकीली होती है, चांदी टाइप से, कभी नोट करना। तो उसका क्या है, Spin cocoon from pupal. अब ये ऐसे ऐसे घूमता रहता है, तो उस जैसे मकड़ी जाले बनाती है ना, ये भी अपने जाले में जाले में ऐसे हो जाता है, जैसे सांप की कांचली होती है, मकड़ी का जाला होता है, फिर बाद में ये पोपोन बन जाता है, pupa बन जाता है और इसको cocoon बोलते हैं, और वापस cocoon से ये इस टाइप में चेंज हो जाता है। अब इससे silk कैसे निकालते हैं वो देखते हैं। तो कह रहा the female silk moth lay eggs, अंडे देती हैं, from which hatch larva which are called caterpillars और silk वॉर्म्स। इनको caterpillar भी बोल सकते हैं और silk वॉर्म भी बोल सकते हैं। ये क्या है? कैटरपिलर्स। ये मोस्टली सबने देखा होगा। They grow in size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of life history called pupa. अब जब नेक्स्ट स्टेज में बढ़ जाएगा ये क्या बन जाएगा? Pupa बन जाएगा, मतलब जैसे उसके अंदर रेशम के अंदर टाइप से जो होता है। It is first weaves a net to hold itself, अपने आसपास ही जाला बनाता है, जैसे मकड़ी बनाती है ना अपने आप, जिससे वो गिर ना जाए, उसमें कंट्रोल रहता है अपने आप को ये। Then it swings it head from side to side in the form of figure eight. चारों दोनों तरफ गर्दन घुमाता है, जैसे आठ की आकृति टाइप बन जाती है। During this movement of the head the caterpillar secretes fibre made of a, अब क्या करता है, जैसे ऐसे हिलाता है गर्दन तो वहाँ पे क्या silk पैदा हो जाता है। क्या पैदा हो जाता है? Caterpillar secretes fibre, secrete माने होता है उत्पन्न करना, पैदा करता है, वहाँ पे fibre बन जाता है made up of a protein which hardens and exposure to air, जिस पर हवा लगने के बाद वो बहुत हार्ड हो जाता है एंड बिकम्स silk fibre, और silk fibre बन जाता है। Soon the caterpillar completely covers itself by silk fibre, तो पूरा का पूरा वो caterpillar जो है अपने आप को silk fibre से कवर कर लेता है and turns into the pupa, और वो pupa बन जाता है। उसको क्या बोलते हैं, जो प्रोसेस होती है उसका पूरा का पूरा उस silk fibre के अंदर बढ़ना क्या हो जाते हैं, pupa होता है। This covering is also known as cocoon. अपने आप को जो कवर कर लेता है उसको क्या बोलते हैं, cocoon बोलते हैं। C O C double N cocoon. The further development of pupa into moth continues inside the cocoon. अब वो जो उसका प्रोसेस है बड़ा होने की, वो उसके अंदर ही होती है, cocoon के अंदर ही बड़ा होता रहता है। Silk fibres are used for weaving silk cloth. अब silk क्लोथ बनाने के लिए इस fibre की ज़रूरत पड़ती है। अब silk इतना मजबूत होता है, जो इसने बोला है, can you imagine that the soft silk yarn is as strong as compare to thread of steel. अगर हम स्टील का धागा बनाएं तो उससे भी ज़्यादा मजबूत silk होता है। तो the silk yarn, yarn माने धागा, thread is obtained from cocoon of the silk moth. तो silk moth के जो cocoon होता है, जो उसका पूरा कवर होता है आउटसाइड वाला, उससे क्या बनाते हैं हम, silk बनाते हैं।
अब silk भी बहुत टाइप के होते हैं। दस tasar silk, टसर काफ़ी फेमस है, muga silk, कोसा silk और भी काफ़ी होते हैं। Are obtained from cocoons spun by different type of moths. तो डिफरेंट टाइप के जो moth होते हैं, कीड़े होते हैं, उनसे क्या प्राप्त होते हैं, ये silk प्राप्त होते हैं। The most common silk, अब याद रखिए क्वेश्चन पूछा जाएगा सबसे कॉमन silk कौन सा है, it's mulberry silk, सहतूत वाला silk जो है वो हम यूज़ करते हैं, इंडिया में मैक्सिमम वही यूज़ होता है। It is soft, lustrous, elastic and can be dyed in different colours. बहुत सॉफ्ट होता है और किसी भी कलर में चेंज किया जा सकता है। Sericulture और culture of silkworms is very old occupation in India. यहाँ पे जो sericulture है, रेशम पालन है, वो काफ़ी पुराना हमारे यहाँ पे ऑक्यूपेशन है और हम इससे रेशम बना के बेचते भी हैं। अब सबसे important ji, China leads the world in silk production. China में सबसे ज़्यादा silk प्रोडक्शन होता है, सेकंड नंबर पे इंडिया में होता है। और जो silk की जो खोज थी वो भी चाइना में हुई थी। अब टेक एन artificial silk, इसको छोड़ दीजिए, फोटोकॉपी छोड़ दीजिए। हम्म, the larva are kept in clean, हाँ नहीं, यहाँ से शुरू करते हैं, फोर थ्री पॉइंट सेवन से शुरू करते हैं अभी। फोटोकॉपी फिगर 3.9 जो अभी नेक्स्ट पेज आएगी, cut out pictures of the stages of life history of silk moth and paste them on a piece of cardboard और chart paper, jumble them. Now try to arrange, उन सबको आगे पीछे लगाइए, फिर देखिए क्या सब, पहले moth, फिर एग्स, एग्स के बाद क्या बनेगा, caterpillar बनेगा, ये जो लार्वा बोलते, लार्वा के बाद pupa, pupa के बाद फिर हमारा cocoon, cocoon के बाद वापस moth. तो you may also describe the life history in your own words, write it in your own scrap book. तो the larva are kept in clean bamboo trays, वो बैम्बो ट्रीज में उसको रखते हैं along with freshly chopped mulberry leaves, उन पत्तों के साथ में, जिससे वो खा पी के बड़े होते हैं धीरे धीरे। After 25 to 30 days the caterpillars stop eating and move to a tiny chamber of bamboo. 20-25 दिन बाद उसको खाना बंद कर देते हैं। और बैम्बर के ट्रे में क्या होता है, tiny chamber of bamboo in the tray of spin cocoons. Small racks और twigs may be provided in the trays to which cocoons get attached. तो ऐसी टाइप की कुछ चीज़ें रैक्स या ट्विग्स धागे वागे बनाते हैं जिसमें cocoon वहाँ पे रुक जाता है और वो जो caterpillar moth बड़ा होके बाहर निकल जाता है, यानी उसको स्ट्रैप ट्रैप करते हैं ओनली जस्ट। तो the caterpillar और silkworm spins the cocoon inside which develops the silk moth. अब प्रोसेसिंग silk, silk बनाते कैसे हैं? A pile of cocoon is used for obtaining silk fibres. Pile माने गड्ढा, मतलब गठरी, काफ़ी ढेर, bunch of cocoons is used for obtaining silk fibres.
The cocoons are kept under the sun और बॉइल्ड और एक्सपोज टू स्टीम, या तो धूप में रखा जाता है उनको, या भाप दी जाती है, या उनको गर्म किया जाता है, बॉइल्ड किया जाता है। The silk fibre separated out, silk fibre जो है वो अलग हो जाता है। This process of taking out threads from the cocoon we use as silk is called reeling of silk. तो जो ऐसे silk प्राप्त करते हैं उसको क्या बोलते हैं, रीलिंग ऑफ silk, नहीं रीलिंग में रील बनाना टाइप में। तो silk fibres are then spun into silk threads, उन fibre को silk धागों में बदला जाता है with the help of machine. तो कौन करते हैं इसको, वेवर्स करते हैं और हम उसको पहनते हैं। अब ये देखिए फ्रॉम कोकोन टू silk, सब चीज़ें पूरा प्रोसेस दिखाया गया है। तो क्या करते हैं वो, a female silk moth lays hundred के आसपास eggs. The eggs are stored carefully on strips of cloth और पेपर, पेपर में या कपड़े में उसमें रखा जाता है उनको। The farmers keep eggs under hygienic conditions and under suitable conditions, जितना टेम्परेचर इतनी ह्यूमिडिटी है उसमें रखते हैं उसको। The eggs are warmed to a suitable temperature for the larva to hatch from eggs. अब उन अंडों से लार्वा निकालना है, तो this is done by mulberry when mulberry trees bear a fresh crop of leaves. जब नए नए सहतूत के पेड़ में नए नए पत्ते आते हैं तब उनको उन पत्तों पे छोड़ा जाता है। Bear a fresh crop of leaves. The larva called caterpillar और silkworms eat day and night and increase enormously in size. और बहुत जल्दी से साइज में काफ़ी बड़े होने लगते हैं उन पत्तों को खा खा के, क्योंकि बहुत सॉफ्ट पत्ते होते हैं, उनको आसानी से खाया जा सकता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अब मेन चीज़ है कि silk की जो खोज है वो कहाँ हुई थी। silk की खोज चाइना में हुई थी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उनको पता भी नहीं था कैसे हुआ। तो उनके वहाँ पे जो मलबरी के लीव्स थे, वो राजा ने वहाँ पे देखा कि भाई ये पत्ते एकदम ख़राब कैसे हो रहे हैं, क्या हो रहा है कि ये पत्ते खाए जा रहे हैं। तो एक दिन वहाँ को चाय वगैरह पी रहे थे तो देखा कि चाय में एक कुछ आके गिरा कीड़ा और उसमें पूरा वाइट वाइट जाला टाइप कोकोन टाइप इकट्ठा हो गया। हमने क्या दिखाया था अभी, जो उस प्रोसेस में क्या होता है, उसको क्या करते हैं हम गर्म करते हैं, बॉईल करते हैं, जिससे वो लार्वा fibre में बदल जाता है। तो यही सब चीज़ें देख के उनको पता चला कि अच्छे तो silk है। फिर उसका उन्होंने यूज़ करना शुरू कर दिया और काफ़ी दिनों तक उन्होंने इसका बारे में किसी को भी नहीं बताया। अब देखिए इसके बारे में कुछ टॉपिक्स, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बुक्स में नहीं थी, तो उसके बाद में मैंने उनको एक्स्ट्रा से बनाया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ silk. तो silk was discovered around 350 BC in China. तो silk की खोज कहाँ पे हुई, चाइना में हुई। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है silk के, China and India. Number one China, number two India. उसके बाद India is the only country producing all five types of silks namely. अब इंडिया में ऐसी कंट्री है जहाँ पांचों टाइप का silk प्राप्त होता है, mulberry silk, eri, muga, tropical tasar and temperate tasar, ये इनके नाम हैं। ये पांचों तरह की जो है India is the only country. Mulberry silk is the most popular, सबसे पॉपुलर क्या है? मलबरी, सहतूत वाला। अब muga silk जो है, मैं उसका आगे फोगर फिगर भी दिखाया है कि सबसे रेयरेस्ट silk है इंडिया में जो प्राप्त होता है, यानी रेयरेस्ट मतलब सबसे मुश्किल से प्राप्त होता है, इतना आसान नहीं है उसका प्राप्त होना। It is found in India in Assam only, और भारत में केवल आसाम में ही पाया जाता है। अब इसकी खासियत क्या है? This silk is known for its extreme durability, यानी बहुत चलता है। एक बार साड़ी ले लो उसकी या कुछ कपड़ा ले लो, पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ साल तक चलते हैं वो, कभी नहीं खराब होते। And has a natural yellowish golden tint, और बहुत येलो टाइप में ना उसका जो फिगर दिखाऊंगा मैं, दिखाया भी था स्टार्टिंग में, बिल्कुल येलो टाइप होता है, नेचुरल कलर होता है, ग्लोसी एंड सिमरिंग टेक्सचर। अब ऊन के बारे में देखते हैं, ऊन क्या है। अब जो ऑस्ट्रेलिया में एक प्रजाति है शीप की जिसका नाम है मैरिनो, तो उसकी जो wool है, जो ऊन है, वो फाइनेस्ट एंड सॉफ्टेस्ट, दुनिया की सबसे सॉफ्ट ऊन होती है, और सबसे ज़्यादा ऊन जो होती है ऑस्ट्रेलिया में ही प्राप्त होती है, याद रखना। तो three largest producer are Australia, China and USA. Angora wool, अब देखिए अंगारा हमने पढ़ा था महेर, महेर में क्या था, अंगोरा fibre जो होता है, महेर बोलते हैं जिसको, वो angora goat से प्राप्त होता था, ठीक है, और जो जम्मू कश्मीर में पाई जाती थी। बट यहाँ पे क्या अंगोरा wool, अंगोरा एक ऊन होती है, वो तो fibre था, वो कहाँ से प्राप्त होती है, वो अंगोरा रैबिट से प्राप्त होती है। अब देखिए हमारे पास क्या है, हम्म, दिखाते हैं आपको। हम्म, फाइबर्स की अगर हम बात करें तो fibre दो टाइप के होते हैं। नंबर एक जो हमारे नेचुरल बोलो उनको, natural fibre, यानी जो खुद या तो पेड़ से प्राप्त हो, ट्रीज से, एनिमल से, इस टाइप की जो चीज़ें नेचुरल होते हैं। और एक होते हैं मैन मेड, मैन मेड यानी जो हमने बनाए हैं सिंथेटिक तरीके से, तो उसमें क्या है, नाइलॉन, रेयॉन, पॉलिस्ट्रीन्स, ये सब क्या है, मैन मेड्स हैं। तो ये भी हमें पता होना चाहिए। जैसे पूछ सकता है नेम टू टाइप ऑफ, आपसे पूछ लेगा man made fibre, तो नाइलॉन, रेयॉन, पॉलिस्टीन, आपने सुना होगा ये कपड़ा नाइलॉन का है, ये रेयॉन का है, ये पॉलिस्टीन का है, यानी ये हमने बनाया है उनको, ठीक है। तो मैन मेड और नेचुरल में ये डिफरेंस होता है। चलिए आज का हमारा ये टॉपिक यहीं ख़त्म करते हैं। और ईवीएस का जो chapter 3 है class 7 का एनसीईआरटी बुक में, वो हमने लगभग पूरा कंप्लीट कर दिया है। अगर फिर भी अभी किसी को ऐसा लगता है कि कुछ पॉइंट्स ऐसे रह गए हैं जो उनको और समझने की ज़रूरत है या उससे एक्स्ट्रा उस पर कुछ फोकस करके पढ़ाया जा सकता है, तो आपका स्वागत है। और कुछ भी हो आप अपने कमेंट्स कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। चलिए, आपका दिन शुभ हो।